शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। लाखों वारकरियों की मौजूदगी में हर साल आयोजित होने वाली आषाढ़ी एकादशी समारोह इस वर्ष बहुत ही कम लोगों की उपस्थिति में आयोजित किया गया। आषाढ़ी पूजा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे द्वारा की गई। इस वर्ष श्री विठ्ठल रुक्मिणी के मंदिर की रक्षा करने वाले पाथर्डी के विनेकरी विठ्ठल ज्ञानदेव बड़े को मान के वारकरी के रूप में सम्मानित किया गया। आषाढ़ शुक्ल एकादशी के अवसर पर श्री विठ्ठल रुक्मिणी मंदिर समिति की ओर से मां विठ्ठल रुक्मिणी के मकबरे को बैगनी, सफेद और गुलाबी फूलों से सजाया गया है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा, मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मुझे यह सम्मान मिलेगा। मैंने कभी नहीं सोचा था कि ऐसी पूजा भी करनी पड़ेगी। Corona के प्रकोप के कारण श्रद्धालुओं को आषाढ़ी यात्रा के लिए पंढरपुर आने की अनुमति नहीं है। इस कारण इस साल विठ्ठल के दर्शन की रेखा खाली है। पंढरपुर में 30 जून से आषाढ़ी एकादशी की पृष्ठभूमि पर कर्फ्यू लगाया गया। पंढरपुर शहर और इसके 10 किलोमीटर क्षेत्र में 30 जून से 2 जुलाई की मध्यरात्रि तक कर्फ्यू लगाया जाएगा। प्रशासन ने आम जनता और वारकरियों से इस दौरान पंढरपुर नहीं आने की अपील की है।